हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल knowledge World में। आज की इस वीडियो में हम लोग Photoshop में पासपोर्ट फ़ोटो कैसे बनाते हैं हम ये सीखेंगे। तो चलिए हम लोग आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें सो that कि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज का ये वीडियो। हम लोग इस फ़ोटो का Pasport size photo बनाएंगे और कुछ इस तरह का आउटपुट हमें मिलेगा। तो चलिए हम देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम इस फ़ोटो को क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के लिए हमें जाना पड़ेगा क्रॉप टूल पे। क्रॉप टूल पे जाने के बाद ऑप्शन टूल बार पे देखिए आप, विड्थ में हमें टाइप करना होगा साढ़े तीन, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। हाइट में टाइप करना होगा हमें साढ़े चार सेंटीमीटर। रेजोल्यूशन हमारा रहेगा टू हंड्रेड। अब हम क्या करेंगे, इस इमेज को क्रॉप करेंगे जितना हमें फ़ोटो बनाना है। तो हमने ये साइज़ क्रॉप किया। ध्यान आपको ये रखना है कि ये फ़ोटो हमारा इस फ्रेम के बिल्कुल बीच में आ जाए। डबल क्लिक कर देंगे हम लोग तो ये हमारा फ़ोटो देखिए क्रॉप हो गया। अगर आप चाहें तो इसके बैकग्राउंड को भी चेंज कर सकते हैं। हम लोग यहाँ से मैजिक वैन टूल लेंगे और इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करते ही आप देख सकते हैं कॉलर वाला वाइट हिस्सा भी सेलेक्ट हो गया है, तो इसे हमें यहाँ से डीसेलेक्ट करना पड़ेगा। तो पॉलीगॉन लेसो टूल लेकर हम लोग अल्ट प्रेस करके हमें इतना दूर के पोर्शन को यहाँ से इस सिलेक्शन से डिसलेक्ट कर देना होगा। कुछ यहाँ भी देखिए सेलेक्ट हो चुका है, तो हमें इसे डिसलेक्ट करना होगा। ये हमने डिसलेक्ट कर दिया। डिसलेक्ट करने के बाद अब आप चाहें तो इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ से ये कलर लेते हैं बैकग्राउंड के लिए, कुछ ये कलर, ये सही है। और अल्ट प्लस डेल बटन का यूज़ करके हम इस कलर को अपने सेलेक्टेड प्लेस पे फिल कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमारा बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको एक नए पेज पर डालेंगे जिस पे हमें प्रिंट आउट लेना है। तो हम लोग यहाँ से ए फोर साइज़ का पेपर सेलेक्ट करते हैं। रेजोल्यूशन इसका भी रखेंगे हम लोग टू हंड्रेड, बैकग्राउंड वाइट रहेगा, ओके। अब इस फोटो को हम लोग ड्रैग करके इसके ऊपर रखेंगे। तो ये हमने ड्रैग किया और इसके ऊपर ड्रॉप कर दिया। उसके बाद इसे हम लोग यहाँ से थोड़ा कर देते हैं फिट ऑन स्क्रीन। अब भी हमें एक चीज़ और करना है, ब्लैक स्ट्रोक लगाना है। इसके लिए हम लोग इस इमेज को सिलेक्ट करेंगे, एडिट ऑप्शन में चलेंगे और यहाँ से स्ट्रोक पे। कलर सेलेक्ट कर लेंगे हम लोग ब्लैक और विड्थ रहेगा इसका टू पिक्सल, लोकेशन सेंटर रहेगा। ओके, देखिए इस पर स्ट्रोक लग चुका है। अब हम लोग इसे एडजस्ट करेंगे, ऊपर से राइट की तरफ थोड़ा ले लेंगे और डाउन भी कर लेंगे इसे डाउन एरो से। अब अल्ट शिफ्ट की प्रेस करके हम लोग इसको ड्रैग करके इस तरीके से इसकी एक कॉपी तैयार करते चले जाएंगे। ये हुआ दूसरा, तीसरा, चौथा हुआ ये, और एक और कॉपी बनेगी इसकी। ये हमने तैयार कर लिया। थोड़ा हम लेफ्ट राइट करके एडजस्ट कर लेते हैं, ये सही है। अब हमें क्या करना है, इसकी यही पांचों फ़ोटो जो है हमारे पूरे पेज पे हमें डालना है। तो हम लोग क्या करेंगे, रेक्टेंगुलर मार्क्यू टूल से हम इन पांचों फ़ोटोज़ को कुछ इस तरीके से सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट और सी बटन दबा के हम कॉपी कर लेते हैं एंड कंट्रोल वी से पेस्ट करेंगे। पेस्ट करते देखिए वो एक नीचे उसकी एक कॉपी तैयार होकर आ गई। अब इसे आप सिर्फ एडजस्ट करते चले जाइए कुछ इस तरीके से। कंट्रोल वी, फिर इसे एडजस्ट कर दीजिए यहाँ पे, कंट्रोल वी, फिर इसे एडजस्ट कर देना है इस पेज पे, कंट्रोल वी, फिर इसे एडजस्ट कर देना है कुछ इस तरीके से। और हमारा पासपोर्ट साइज का फ़ोटो देखिए रेडी हो गया है। हम चलेंगे फाइल में और यहाँ से प्रिंट विद प्रीव्यू में, यहाँ से देखिए हमें यहाँ करना पड़ेगा स्केल टू फिट मीडिया। इससे क्या होगा, ये पेज पूरी तरह से फ़ोटो हमारे पेज पे एडजस्ट हो जाएगा। अगर फ़ोटो कहीं कट रहा हो तो हमारे केस में फ़ोटो कहीं कट नहीं रहा था, बट आपके केस में फ़ोटो कहीं कटता अगर है तो आप कर देंगे स्केल टू फिट मीडिया, तो वो आपके इस ए फोर साइज़ के पेपर पे पूरी तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग ए फोर साइज़ पे पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो प्रिंट करके निकाल सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में किसी ऐसे ही टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।